हेलो दोस्तों स्वाइब थे आपका फार्मिंग सिमिलेटर की एक और न्यू गेम प्ले वीडियो में तो पिछले पार्ट में आपने देखा होगा कि हमने जो इस खेत में वीट लगा रखी थी ना उसमें हमने अर्वेस्ट चला दी थी और अर्वेस्ट ने लगवा गी है महल कंडा वोलते हैं एक य लगाया था और फिछली वीडियो में दस गाएं घर ली थी जो कि आप यहां पर देख सकते हों लेकिन पिछली वीडियो में इनको कुछ भीखिला नहीं पाया था क्योंकि मेरेको पता ही निए था पहिंको क्या खिलाना क्या नहीं चलो यार आज आज की वीडियो में है ना इन गायों का बेचारियों का पेट बर देते हैं क्योंकि भाई मजब से गाये लाया हुना बेचारी भूकी प्यासी तेसाई खड़ी हुई है तो सबसे पहले क्या करते हैं कि वहां पर आर्वेस्टर लगा रखी है ना उसको एक बार मैं खाली कर द इता हूं अपनी ट्राली भाई खाली होना शुरू कर दी है और यह ट्राली मैं इसलिए बड़ी थी कीमा देख रहा था कि अपनी गाये बारले भी निखाती और जो गेउं होती है ना वह भी निखाती वैसे वह असली जिन्दगी में नॉर्मली देखे ना तो भाई गाये जो भी खाती है और वीट भी मतलब की गेउं भी खाती है पता नहीं यार गेम में क्यों निखाती क्योंकि यह वीदेशी घाये हैं ठीक है यहां पे ट्राली अपनी पूरी खाली हो चुकी है फटा फटा पड़ी जीप को है ना आर्वेश्टर के पास ले जलते हैं और सारा कोई बात नहीं हम भी भाई तीरे-टीरे का पास हुगाएंगे तो अर्वेश्टर के अंदर मैं बैट चुका हूं एक मिट यार खाली करना है क्या हो गया खाली कैसे होगा मैं भूल क्यों जाता हूं ठीक है खाली होना अपना अर्वेश्टर सुरू हो गया अभी थोड़ी मेरे को लग रहा था कि जो अपनी जीप है वो खेट में फस जाएगी तो मैं इसलिए अपनी जीप को रोड से लेके आया हूं ताकि इसके तायर वगेरा दसे नहीं चलो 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 ठीक है अपनी ट्रोली मैंने यहां पर लगा दी आप खाली कर देते हैं यह भी साहिद मेरे चलो इंतजार तो करना ही पड़ेगा अपनी ट्राली खाली हो गई है और इसको थोड़ा सा साइड में लगा के यहां पर रोख देते हैं चलो अब नीचे उतर के भाई फट फट घाएं वे पास जाकर देख लेते हैं कि गाएं क्या क्या खाती है तो अपने को यहां पर जाके और अनिमल बगेरा पर जाकर देखना पड़ेगा तो यहां पर चलके और यह रही वाई ओल्स्टन फ्रीजन भी खाएगी और वोटर वोटर भी डालना पड़ेगा ठीक है अपनी गायों को है जादा जूरूद तीन चीज़ों की एक तो हे यानि की भाई तूड़ी और एक गरास जो की अभी अपने पास बिल्कुल भी नहीं है और एक पानी और अपनी गायों की अंदर भाई एक मिट रुकना सायद हमारी गायों के बीच में भाई गास खाने इरन आगी थी और एक इरन याँ पी भी है तो काफी मस्त लग रही है ठीक है तो हमें आगास लेके आना गास कहां से लेके आऊँगा भाई अपने को तूड़ी बनाने के लिए कुछ लेके आना पड़ेगा यह देखो अपने पास तूड़ी तो बहुत सारी है खेत में लेकिन इसको उठाने के लिए और इसको नन्ना यानि की पीछने के लिए कोई मसीन लेके आने ही पड़ेगी तो सीधा मार्केट में चलते हैं और भाई माँ आपको बता दू मार्केट में है ना मैंने एक मस्त चीज भी बुकिंग कर रखी है और उस चीज की भाई आज डिलिवरी होने वाड़ी है तो आपको काफी मज़ा आएगा वो भी माँ आपको दिखाऊँगा तो फटा फट है ना अपने को कोई टेक्टर लेके जाना पड़ेगा क्योंकि जो मसीन है ना वो टेक्टर के साथ ही आप आएगी तो मैं बड़े वाला टेक्टर अपना फैंडिट वाला लेके जाऊँगा क्योंकि यह भाई पहुंचने में ज्यादा टाइम नहीं लगाता तो मैं खेतों के बीच-बीच से निकाड़ लूँगा क्योंकि अभी इन खेत वाड़ों ने कुछ न्यूगा रखा तो फसल बगेरा प्रबाद ओने का कोई चांस नहीं बनता ठीक है लेकिन हाँ यह तो गास क्योंकि अभी के लिए बहुत ही सस्ते वाड़ी खरीदेंगे क्योंकि अभी अपने पास दस गाई हैं और दस गायों का काम यह अराम से चला देगी यह वाड़ी मसीन और इसके ओपर लिख रखा है पॉन्टिंग और पता नहीं क्या है तो इसको बाय कर लेते हैं ओके बाय कि चलो भाई जोड़ ली है मैंने ट्रोली और अब फटा फट खेत में लेकर चलते हैं पता नि भाई इसके साथ और भी चीजे जुड़ सकती है अभी मेरे को पता नहीं है तो एक बार मैं नीचे उतर के देख लेता हूं क्या पता इसके साथ कुछ जुडता हो तो फटा फ पड़ेगा भाई कितने काम चो रही है बीच में काम को छोड़ के चले जाती है चलो मैंने दुबारा से इसमें याई वर्कर को बैठाया दिया और अब इस मशीन को भी देख लेते हैं यह काम कर भी पाए गया नहीं तो पहले तो मैं इसका जो रूट रहे हैं इसको नीचे तो देखना भाई कितना मस्त काम कर रही है मसीन तो कोई दिकत वाड़ी पात नहीं है ठीक है दीरे दीरे हमारी ट्रोली बरती जा रही है और साइड इसके अंदर हमें याई वर्कर नहीं बैठा सकते भाई नहीं यह काम मेरे को खुदी करना पड़ेगा चलो देखो पीछे अपनी तूड़ी उठती हुयारी है उठती हुयारी है तो यहां से यह वाड़ी लाइन तो मैंने कंप्लिट कर दी अब दूसरी लाइन पे उस साइड से शुरू कर देता हूं मैं क्योंकि इस साइड से उठाएंगे ना तो इसके पीछे-पीछे में कल्टिवेटर वाला ट 50% बर गई हैं तो एक बार मैं मसीन को बंद करके भाई गायों को डाल के देख लेते हैं क्या पता यह वहां पर अनलोड ही ना हो तो एक बात अपने गायों के पास चल के अनलोड करके देख लेते हैं उसके बाद मैं सारी तुड़ी उठा लूँ आराम से कोई ठीकतवारी बा साहद ये कांपे अनलोड कर ना है तो देख लेटे Hungarian है तो क्रोले का निसान हुट इस ना यहां पर देक्षाइए है थोड़ा सा और हारा के करते हैं लेकिन भाई अभी तक कोई भी उप्कें से ना इा है तो यहां पर जाके आई दबा के दो दिखेंगे तो ड अकसेप्टड ह वैंसे यह से बाए सबस्सके इड़ने बहा है क्या दिकत हो गया यार इसे वाहते थे टी थे आड्ट है क्या गा इंको विछारियों को हुण धाल है रहो कुछ सबत्तली कि मचैने यह पराद्स ठीक ना ना फृटाफट ले कर लिए Wait ठीक है दूबारा से में मार्केट में आ गया हूं और पीछली बार में मार्केट में है ना तो मैं आपको बताया है। घार से इंद से लेकर लेके भाई मैं पिछली बार आपको वो चीज दिखानी बूल गया, उसके लिए sorry ठीक है अभी मैं आपको वो वाली चीज दिखाने वाड़ा हूं और एक अपने को must water tank तो ले की जाना है ठीक है सबसे पहले हमें यहाँ पे जाना है और वो वाली must चीज भाई अभी दिखेगी आपको तो अपने को इस वाले option पे जाना है कार पे जाके और अपन लाख डोलर के करीब करीब थी ठीक है अभी यह ना इसको हम खरीद लेते हैं तो कुछ तो नहीं must भाई और इसकी में कुछ भी modification नहीं करने वाड़ा क्योंकि भाई बिना modification ही हमारी गाड़ी काफी मस्त दिखरी है और एक अपने को लेना था water tanker तो water tanker कहां पे मिलेगा सायद animal वाड़े option में मिल जाएगा यहां पे है ठीक है अफटाफट सबसे पहले तो जो अपना water tanker है इसको जोड़ लेता हूं उसके बाद गाड़ी की मस्त राइडिंग करेंगे सबसे पहले तो अपनी गायों को पाणी प्या देते हैं क्योंकि अपनी गाएं बहुत ही जादा बुखी है और प्यास तो मेरे को लगता है अपनी जेब से पैसे लगाने पड़ जाएं बस गाये को ठीक करा देना भाई ठीक है यहाँ पर जाके सबसे पहले तो एक बार वेट देख लेता हूं और वेट है हमारा ओ भाई सोदा तन ठीक है और अभी इसमें पानी बरेंगे पानी बरने के लिए अपने पास एक unlimited source है जो यह छोटी सी टंकी है ना देख लो भाई इस तंकी सी है ना मैं यह पूरा का पूरा टैंक बढ़ सकता हूं यह भी मस्त चीज्थ है ठीक है यहाँ पे जाके देखते हैं इसको भर भी पाऊंगा या नहीं यहां पर चलके और सायद हमें आर के अर दबाना है न ऑके हार दबातAS 2 वाइंเรา हमारा यह बारा cuma शुरू हो गया तो एक बढ़र मैं इसको पूर तो कर ले ता मुस्थ कर लेता हूं , उसके बाद मस्त गयों को डाल देंगे .hey अपने यह टैंक इतनी बड़ी है Nah कि है यह ऐसे यहां पर जाकर और अपने water tanker को मैं फोड़ा सा side कर लेता हूंие किया यहां पर मैं ढाल पाउंगा ? आई दबाएंगे ? नहीं हो रहा थोड़ा सा back करके देखते हैं ओ भाई ! यहां पर option आगया ठीक है ? यहां पर आई दबाते हैं और निच्छे नहीं हुजाता हूँ ठीक हम यहां से भी देख सकते हैं और यहां पर देखो यहां पर ऑड़ना शुरूआ है और यह फोरा ओ चुका है और एक गाय में पानी पीने भी आगई लेकिन पता ओने कैसे चली गई चलू हमने गायों के लिए पर नहीं यह तो नहीं रहेंगी तो एक बार हएना इस टैंकर को मैं यहं पर न किनेंक कर देता हूं आप लिए एक जाना के वहराई वो जाना बाद है तो सब से पहले तो अपने को टैक्ट्रों के पास झाणा है और अपने ट्रेक्टर को काम पे लगा देता हूं तो पहले अपना आईसर चलेगा सबसे आगे ऐसर को यह से मोड़ते हैं और शीदा खेत में काम पे लगा देती हैं चलो इसको मैंने यहां पर लगा दिया है और इसमें AI वरकर बैठा देते हैं कोई दिक्त वाली बात है नहीं अराम से खेत को कर देगा ठीक अब मैं दूसरा टेक्टर अपना फोर्ड वाड़ा भी लेकर आता हूं जिसके पीछे अपनी सुपर सीडर मसीन जुड़ी हुए है और यह टेक्टर देखना भाई बहुत ही ज्यादा गंदा और रखा यार चलो इसको अगली वीडियो में दो देंगे मस्त और जो अपना भाज़ा बादा भाज़ा डालना पड़ेगा तो मैं यह वाड़ा निकाल जिसके अंदर बार्ले का भीज है अभी होटका है कनौला सोयबीं सौरगोम एड़िस और गरास ठीक है इसके अंदर मैंने गरास का भीज डाल दिया है और फटा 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 अभी ऐए आईवर कर बेठा देते हैं अराम से बोले भाई क्या हो गया चल भाई याई वेड़कर छोड़ के भाग क्या है मेरे आखों के सामने दूबारा से बैठते हैं और साइद मेरे कोई मशिइन चलानी पड़ेगी ऐपके ठीक है अब साइद इसके अंदर जो आई वरकर बैठा दूँ मैं चलो मैंने दुबारा से याई वरकर बैठा दिया है चल भाई क्या हो गया यह सुपर स्टर मसे रहना थोड़ी सी एवी है अपने टेक्टर को जोर बहुत ज्यादा लगाना पड़ता है और आगे से भाई आई से टेक्टर भी आ गया तो कोई दिकत वाड़ी बात नहीं है अब भाई मस्त हम गाड़ी के डिलिवरी लेने जा रहे हैं चलो भाई चलते हैं चलो हम मार्केट में तीसरी बार आचुके हैं और यह देखना भाई मार्केट वाड़े कितने ज्यादा गंदे लोग है एक तो मैंने इतनी महंगी गाड़ी और यहां पर बंदों ने कुछ रीबन वगेरा और फोटोग्राफर कोई नहीं बुला रखा तो बहुत ही गटिया हो भाई तुम ठीक अपनी गाड़ी देखना भाई बहुत ही मस्त है और अपने को एना बहुत ही ज़्यादा सस्ती मिल गई तो चुप सबसे गाड़ी में बैठके यहां से निकड़ लेती है क्या पता हम से यह गाड़ी खोश ले और इस पीड़ और आवाज देखना भाई कुतनी दौसू है इसकी स्पीड पूरी 300 किलोमेटर पर ती गंटा है तो इसको एक पर बगा के देखते हैं चलो चलो और इसका एक मिंट रूप भाई एक लास टोप दिखती हैं ठीका फटा फटा रूप अंदर बेठके आपको मैं अंदर का इंटिरियर भी दिखा देता हूं अंदर का इंटिरूइर हमारा कुछ ऐसा दिखता है वह बाई कि हलोden पाई इनोंने मार्केट वाड़ोने नकली गाड़ी दे दिका देखना भाई इस तो मस्त लग रही है बाग से कोई दिक्ट नहीं है तो इन्होंने बोला है कि गाड़ी पूरी 300 की स्पीड पकड़ लेगी तो एक बार है ना हम यहां पे टेस्ट कर लेते हैं कि गाड़ी हमारी 300 पे चड़ भी पाएगी या नहीं ठीक है और आगे से गाड़ी आ गई है सो तो चड़ गई भाई सो पे तो चड़ गई ठीक है देखते हैं भाई कितना बाग पाएगी ओके डेड़ सो को टच करने वाड़ी है और आगे मोड आ गया भाई वरना तो और भी ज़्यादा चड़ सकती थी तो मैं यहीं से कटा लेता हूँ ओ भाई खेत में तो पूरी ग पर चड़ा पाऊं तो गाड़ी को मैं अपने खेत में ले आया हूँ और गाड़ी को भाई यहां पे अराम से खड़ा कर देते हैं चलो मैंने गाड़ी यहां पे छाओं में खड़ी कर दी है और अपना एक टेक्टर सायद अभे भी रुका हुआ है पता नहीं क्या हो गया चल भाई रुक क्यों जाते हो तुम लोग सायद इन दोनों के टक्कर हुई होगी पका और भाई एक काम करते हैं अभी है अपने फोर्ड टेक्टर को रोक लेते हैं क्योंकि गरास जो होता है ना भाई उसको एक बार उगा दो फिर वो अपने आप उगता ही रहता है उगता में मेरे को लगता है इतना ग्रास बहुत होगा तो एक बार है ना इस टेक्टर को मैं पीछे कर देता हूं क्योंकि अपना फोर्ड वाला टेक्टर आ रहा है और टेक्टर के अंदर कोई ड्रेवर भी लेडिजी है तो भाई टाइम से अटा लेने चीए अपना टेक्टर को चलो भाई आप आपकी भी छुट्टी जाओ यहां से इतना ग्रास तो बहुत होगा मेरे को लगता है चलो अभी अपने घास उगने में बहुत ज्यादा टाइम लगने वाला है तो नेक्स्ट वीडियो में उमारा घास उग जाएगा कोई दिक्ट वाली बात नहीं है और ग झालो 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